इस इस पार्ट है हमारा सिलेंडर पिविट इस्पिंडल तो हम यहां पर राइट प्लें सेलेक्ट करेंगे इसकेच एक सरकल ड्रो करेंगे हम यहां पर इसकी डायमेंशन देंगे टैने मेंडाया इसे हम 3 mm एक स्टूर करेंगे ओके अब हमें यहां पर इसे 18.5 mm एक स्टूर करना है 5 mm ड्रो को तो हम इस सर्फेस को सिलेक्ट करेंगे इसकेच सरकल यहां पर हम सरकल ड्रो करेंगे 5 mm डाया का एक स्टूर बोस बेस इसे हमें 18.5 mm एक स्टूर करना है ओके अब हम अब हमें इसका यह 2.5 mm इसे इस तरीके से आगे से टेपर बनाना है तो हम यहां पर फ्रेंट प्लें सिलेक्ट करेंगे इसकेच नॉर्मल हम लाइन कमांड को सिलेक्ट रेंगे और यहां पर इस तरीके से एक लाइन ड्रो कर लेंगे सिलेक्ट इसमार्ट डैमेंशन यहां से यहां यह हमें 45 डिगरी का देना है और इस लाइन की लेंद है 2.5 mm यह हमारी ड्रिवन है तो एक्जिट स्केच करेंगे रिवोल बोस बेस कमांड को हम सिलेक्ट करेंगे इस तरीके का हमारा यहां पर टेपर्ड बन जाएगा इसका हमें material देना है material है हमारा mild steel यह फिर हम से अल्यूमिनियूम का मैटिरियल दे देंगे अब हमारा सेवंथ पार्ट है इसका नाम है हमारा पोर्ट ब्लोक पेडेस्टर तो इसे बनाने के लिए हम फ्रेंट प्लेन लेंगे इसकेच और यहां पर हम एक जोमेटरी ड्रो करेंगे कोच इस टाइब की हम एक जोमेटरी ड्रो करेंगे यह इस टाइब की हमें जोमेटरी ड्रो करनी है अब हम सेंटर लाइन लेंगे और इस लाइन के सेंटर पोइंट से एक सेंटर लाइन ड्रो कर लेंगे अब हम इन तीनों लाइनों को सिलेक्ट करेंगे यहाँ पर हमें सिमेट्रिक रिलेशन देना है इन तीनों लाइनों में सिमेट्रिक रिलेशन देना है और इन दोनों पॉइंट और इस लाइन को सिलेक्ट करेंगे यहाँ पर भी हमें सिमेट्रिक रिलेशन देंगे इस मार्ट डिमेंचन इस पॉइंट से इस लाइन की डिस्टेंस है हमारी 7 mm और इस पॉइंट से इस पॉइंट की डिस्टेंस है 27.5 mm और इस लाइन की लेंद है हमारी 22.5 और इस लाइन की लेंद है 10.5 और इसकी 5 mm हमारी लेंद है तो इस line की length है हमारी 5 mm इस line की length है 22.5 mm और इस line की length है हमारी 10.5 mm इस line और इस line को हम यहाँ पर select करेंगे इसे equal कर देंगे और इस line को और इस line को select करेंगे इसे भी हम equal कर देंगे तो हमारे इस तरीके की बन जाएगी तो यहाँ पर हमें एक dimension उड़ देने है smart dimension this to this यह length हमें angle देना है 45 degree का selected तो यह हमारा इस तरीके का इस तरीके की geometry बन के तयार हो जाएगी exit sketch करेंगे extrude boss base command को select करेंगे यहाँ पर हम mid plane ले लेंगे और इसे हमें extrude करना है 12 mm यहाँ पर हमें दिया हुआ है 12 mm हमें इसे extrude करना है तो हम इसे 12 mm extrude कर देंगे ओके अब center point पे sketch करेंगे normal एक circle draw कर लेंगे एक circle draw कर लेंगे और इसकी जो dimension है हमारी bottom line से 20 mm ऊपर की तरफ डाया 4 का एक circle है smart dimension डाया 4 mm एंड बोटम लाइन से 20 mm और इस escape करेंगे smart dimension इस पॉइंचन इस पॉइंट से mid point की sorry इस पॉइंट से इस पॉइंट से और इस पॉइंट तक मिला देंगे mid point तक select इस line को select करेंगे और यहाँ पर हम vertical relation दे देंगे exit sketch करेंगे और extrude cut command को select करेंगे isometric यहाँ पर हम through all select करेंगे और इसे through all cut कर देंगे और इस तरीके का cut हो जायागा इस surface को हम यहाँ पर select करेंगे sketch normal अब हम एक circle को select करेंगे और center point से इस circle के center point से एक circle draw करेंगे radius 10 यानि की dia 20 का हम एक circle draw करेंगे और offset entity लेंगे और इसे हम offset कर देंगे 4 mm बाहर की तरफ ओके तो अब हमें इसे center line से 4 mm outside एक circle draw करना है तो हम circle लेंगे और यहाँ पर हम three point circle लेंगे इस तरीके से हमने circle draw कर दिया और एक center line ले लेंगे यहाँ से यहाँ पर एक center line draw कर लिया है smart dimension इस point से 4 mm और same circle हम इस जगा भे भे ड्रो करेंगे here to here here ओके इस point को select करेंगे इस point को select करेंगे यहाँ पर हम vertical relation देंगे अब हम mirror entity को select करेंगे entity to mirror में हम इन दोनों arc को select करेंगे और mirror about में इस line को select करेंगे ओके अब हम यहाँ पर trim entity को select कर लेंगे और इस extra portion को जो भी हमारे extra portion है इसे हम delete कर देंगे trim कर देंगे हां से हम जो भी हमारा extra portion है सिलेक्टेड तो यह कुछ इस तरह का draw होगा हमारा exit sketch करेंगे extrude cut command को select करेंगे और इसे हमें यहाँ पर हमारा channel 6mm deep तो 6mm deep है हमारे 6mm हम इसे cut कर देंगे 6mm enter ओके कर देंगे तो यह इस तरीके के हमारे कुछ channels draw हो जाएंगे और अब हम back surface को select करेंगे sketch नॉर्मल यहाँ पर हमें दो circles draw करने हैं तो कुछ यह हम दो circle draw कर देंगे इन दोनों circle को हम select करेंगे इक्वल रिलेशन इसकी dimension है हमारी center से 20mm उपर की तरफ और center line से 12mm outside तो हम यहाँ पर एक हम इसमार dimension लेंगे और इसकी हम dimension देंगे 20mm और इस circle से इस circle की जो distance है वो है हमारी 12mm selected तो यह circle हमारा हो जाएगा horizontal और smart dimension इस circle से और इस circle की dimension यह भी हमारी 12mm हो जाएगी और इसका dia है हमारा यहाँ पर M6 M6 6mm deep है तो इसका dia हम यहाँ पर 6mm dia देंगे select exit sketch करेंगे extrude cut command को select करेंगे और 6mm deep हमारे 6mm deep cut होगा ok तो यह कुछ है इस तरीके का draw होगा अब हम इस surface को select करेंगे sketch normal यहाँ पर भी हम दो circles draw करेंगे इन दोनों circle में हम equal relation देंगे equal और तीनों center point को select करेंगे हम horizontal relation देंगे इसकी जो dimension है हमारा 4mm dia और center से 23mm offset तो इसका जो हमारा dia है यह है हमारा 4mm dia और एक center line ले लेंगे और यहाँ पर हम center point से एक center line draw करेंगे selected smart dimension यहाँ से यहाँ तक कि इसकी dimension है हमारी 23mm और यह भी हमारा same है 23mm exit sketch करेंगे extrude cut command को select करेंगे isometric और इसे हम through all कर लेंगे okay तो यह कुछ है इस तरीका draw हो जाएगा इसमें हमें यहाँ पर fillet देने हैं और material हमें देना है brass तो यहाँ पर हम fillet लेंगे 1mm के fillet ले लेते हैं this edge and this edge इन दोनों edges पर हमने fillet ले लिया है और इसमें हम यहाँ पर material दे देंगे brass polished brass sorry यहाँ पर हम part को select करेंगे और यहाँ पर हम polished brass material दे देंगे isometric अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो like करें share करें comment करें और subscribe करें हमारे चैनल को और साथ में bell icon को दबना ना भूले thanks for watching जोड़ी करें भूले को च्रिटे ज최़